असलाइकों गाईब आज मैं आप दिस विप करने चाहरी है स्किन केर के से ले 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 तो और इसकिन केर में सबसो पहले हमारा है फेस वाश फिर उसके बाद है मारा सीरम और उसके बाद है हमारा राइस जैल लेकिन जो मैं खरीद रही थी तो तब मुझे इतना इतना रिक्तिफ होगा क्योंकि मैंने बहुत महंगी महंगी भ्रैंड की चीज़े भी लिया तो मुझे की यहें लिया है तो यकीन माने इतना बहुतरी है जो कि बहुत जादे एक्समेसिफ प्रोडक्ट कभी नहीं होगा तो मैंने का कि आपके साथ शेयर करना चाहिए इसको तो मैं इसलिए आज आज आपके सामने इसका रिव्यू लेकर आई हूँ सबसे पहले हम फेस वाश के बारे में बात करेंगी तो ये क्यूटिश का मैंने लिया और एक ऐसे ही चलते हैं फिर शॉप में हम लोग गए और मैंने का मुझे फेस वाश लेना है तो मैंने का चलो ये ट्राय करते हैं और कुछ राइस मैं हाज कर ब्लॉक्स वगरा उनमें देख रही हूँ के बहुत जादा जो है ना राइस की पॉट्रेक्ट के बारे में का बताया जा रहा है तो मैंने का चलो मैं भी ये उस करके देखती हूँ तो मुझे बड़ा ही अच्छा लग है क्यूटिश का राइस वाइटनिंग फेशल पॉम और रिकीन माने के बाके में थोड़ा सा इसको लें और बहुत जादा फॉम बनाता है और अभी तक्रीबन ये देखें मेरी येट्यूब आदी से भी कम रह गए और ये मैंने अपने परसनल यूज़ कर लिया है तब ही मैं इसका रिव्यू कर रही हूँ और बिल्कुल जो है 100% जो है न वो सचाई बताऊंगी इसके बारे में किया चीज़ है ये तो मैंने का मैं जो चीज़ प्रोटक यूज़ कर दूँग पर उसके बारे में अच्छा जी हमने फेस वाश किया है फिर उसके बाद हम लगाते हैं ये जैल ये भी तकरिबन क्लीज़नर के तोर पर ही यूज़ होता है मुझे दी पता था मैं समझी ये नाइट क्रीम है नाइट क्रीम या नाइट जैल है लेकिन ये तूड़ा सा मेकप रिमोर टैप के अच्छा जैल है लेकिन है बड़ा बैस्ट आप यूज़ करें मेरे कहने पर तो आप भूद भी बहुत इसको जो है ना बहुत वाइदा उठा सकती है इसकिन जो है फ्लॉलेस हो जाती है क्योंकि मेरी स्किन बहुत डल और बहुत पिंट्मेंटिट हो रही थी तो मैंने जाते हैं तो यह आपको प्रोडेक्ट आपको फायता भी देगे तो यह है कि बहुत रीजनेबिल है मैंने ख्यासे 350 400 या 300 का मैंने लिया थी क्याकि मैंने बहुत सारी चीज़े लेती तो मुझे बना अंदाजा नहीं इसके से रियल प्राइस तो यह बहुत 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 आप इसको यूज़ करके देखेगा अचाहएं यह जो है इसको मैं लेकि फेस वोच का तो आपको पता है कैसे यूज़ करते हैं इसको मैं थोड़ा से लेती हूँ और हलका से इसको मसाज करते हैं स्कीन पर सक्रब की तरह फिर इसको जो है नहीं में क्योंकि इसके बहुत ब तरीके से दो तेन मिनिट लगते होंगे इसको करने में फिर उसके बाद में यूज करती हूँ यह बायो कॉसकर राइस जैल है और यकीन माने मैंने बहुत महेंगी सीरम भी उसकर है लेकिन जो इसका रेजल्ट है वह बहतरी नहीं अल्क आसम और इसको आप यूज करके देखे आप दुधे चीज मैंने बताई है यह किना आपको इससे बहुत फ्षायत होगा और ये मुरी सेकंड बाटल है ये मैं इसको और यह मैंने दूसरी भाई कि हूँ और यकीन मानी है ये मेरी सकिन पर बहुत अच्छा रिजल्ट दिया है तो मैंने का मैं आप लोग से भी शेयर करती हूँ आप इसको अपनी नाइट रूटीन जो होती है उसमें आप इसको इसको इसमाद करके देखे बहुत आपसम और बहुतरीन रिजल्ट मिलेंगे और इसाललह अब मैं आपके मिलूंगी इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहूंगे लाफिज